हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel target with Umesh में। दोस्तों आज हम इस वीडियो के माध्यम से पौधे में पोषण से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज तक railway, SSC, bank, police, UP PCS, UP triple S C अन्य परीक्षा में पूछे गए हैं, हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो का आप एंड एंड तक देखिएगा। जैसा कि आप स्क्रीन पर क्वेश्चन देख रहे होंगे कि जब किसी वृक्ष की छाल वृक्ष के आधार के पास से गोलाकार चारों तरफ से हटा दी जाती है तो यह वृक्ष क्या होता है कि धीरे धीरे सूख कर मर जाता है। क्योंकि क्योंकि जो हम कोई भी पेड़ होता है उसकी पास से जो छाल हम काट देते हैं तो छाल को काटने पर क्या होता है, वो पेड़ धीरे धीरे मर जाता है, यानी सूख जाता है। क्यों सूखता है? क्योंकि वो जो उसकी जड़ें होती हैं, जो उसकी जड़ें होती हैं उसको ऊर्जा से वंचित रह रह जाती हैं। यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर हमारा बी बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि जड़ें ऊर्जा से वंचित रह जाती हैं, इसलिए वो वृक्ष धीरे धीरे सूख जाता है। यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। इससे संबंधित कुछ और भी फैक्ट जानते हैं जो कि इम्पोर्टेंट फैक्ट हैं, वो हम बता रहे हैं आपको कि जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि संवहनी पादपों में दो प्रकार के परिवहन ऊतक पाए जाते हैं। जैसे नंबर एक होता है हमारा फ्लोएम और नंबर दो होता है हमारा जाइलम। तो ये क्या होता है फिर इनके बारे में जानते हैं। जो हमारा फ्लोएम होता है, फ्लोएम के बारे में आप जानें, जो हमारे पेड़, जो हमारा वो जो पेड़ होते हैं वो सूर्य से हमारा वो अपना भोजन करते हैं, ग्रहण जो भोजन करते हैं, जो ग्रहण वो करती हैं पत्तियाँ, तो पत्तियों को द्वारा जो अन्य भागों में जो उनका खाना भेजा जाता है, यानी प्रकाश भेजा जाता है, यानी कि प्रकाश संश्लेषण से पौधे क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण से पौधे करते हैं अपना खाना ग्रहण, तो वो अन्य भागों में पहुंचाने के लिए फ्लोएम का प्रयोग करते हैं। तो ये होता है कार्य फ्लोएम का, क्योंकि जब सूर्य के प्रकाश से अपना भोजन करते हैं ग्रहण, तो फिर उसको अन्य भागों में पहुंचाने के लिए उसको हम उपयोग करता है फ्लोएम। जो यह जालम होता है, जालम का कार्य ये होता है कि जब हम पौधे को पानी डालते हैं, जब हम पौधे को पानी डालते हैं तो उस पानी, जो पानी होता है वो हमारी जड़ों में जाता है, जड़ों के द्वारा जो अन्य भागों में पानी पहुंचाया जाता है वो कार्य होता है हमारे जालम का। तो जालम का कार्य होता है कि पानी को अन्य भागों में पहुंचाना, तो वो कार्य होता है जालम का। और जो उसका पोषण होता है, तो पोषण को जो अन्य भागों में पहुंचाते हैं वो कार्य होता है आपका फ्लोएम का। तो इन दोनों में ये आप अंतर जान लीजिए। और आगे दिया दिया गया है कि किसी वृक्ष की छाल की सबसे आंतरिक परत ही फ्लोएम है। इसका मुख्य कार्य प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में निर्मित घुलनशील कार्बनिक पदार्थों का परिवहन करना है। वृक्ष के आधार के पास से उसकी छाल निकाल देने पर फ्लोएम भी क्षतिग्रस्त हो जाएगा, जिसके फलस्वरूप प्रकाश संश्लेषण क्रिया में पत्तियां द्वारा निर्मित पोषक तत्व जड़ों तक नहीं पहुंच सकेंगे और क्या हुआ कि जड़ें ऊर्जा से वंचित रह जाएंगे और पेड़ क्या होगा फिर धीरे धीरे सूख जाएगा। तो इस क्वेश्चन से हमें इतनी इंफॉर्मेशन मिलती है। तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन वहीं से आपका है कि जाइलम और फ्लोएम से क्वेश्चन बनाया, तो क्या है क्वेश्चन ये है कि पौधे में जो फ्लोएम होता है वो मुख्यतः उत्तरदायी होता है। तो हमने आपको बताया था कि जो फ्लोएम उत्तरदायी होता है वो होता है आहार वहन करने के लिए, यानी कि जो उसका आहार होता है यानी उसका पोषण होता है वो अन्य भागों तक पहुंचाने के लिए होता है। यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही हो, हो जाएगा, क्योंकि आहार वहन करने के लिए हम के लिए पौधों में फ्लोएम उत्तरदायी होता है। तो यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि फ्लोएम का प्रमुख कार्य पौधे के हरे भागों में, में निर्मित भोज्य पदार्थ को दूसरे भागों में स्थानांतरित करना है। इस ऊतक को वाष्ट भी कहते हैं। यह चार प्रकार की कोशिकाओं यथा चालनी अवयव और सख्य कोशिकाएं, फ्लोएम, मृदुतक एवं फ्लोएम तंतु से निर्मित होता है। तो इसको संशय में इतनी इंफॉर्मेशन। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पौधे के विकास के लिए उत्तरदायी नहीं है। तो दोस्तों पहले हम आपको बता दें कि जो पौधे के विकास के लिए उत्तरदायी होते हैं वो हमारे पोटेशियम उसके विकास के लिए उत्तरदायी है, कैल्शियम भी उत्तरदायी और मैग्नीशियम भी उत्तरदायी होता है हमारे पौधे के विकास के लिए, जबकि सोडियम हमारा पौधे विकास के लिए उत्तरदायी नहीं है। तो ऑप्शन नंबर हमारा ए बिल्कुल सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इससे संबंधित कुछ और भी फैक्ट जान लेते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि पौधे के विकास के लिए सत्रह अनिवार्य जो तत्व होते हैं वो इनमें से नौ की नौ जो तत्व होते हैं उसको हम आवश्यक मात्रा में और जो सात होते हैं उसको हम सूक्ष्म मात्रा में कहते हैं। जो बृहद मात्रा को हमने दो भागों में बांटा गया है, जैसा कि आप देख रहे होंगे कि प्रथम और द्वितीय। प्रथम में जो आते हैं हमारे, प्रथम में हमारे आते हैं nitrogen, phosphorus, potassium, carbon dioxide. कौन से आते हैं? प्रथम में जो आते हैं हमारे वो आते हैं नाइट्रोजन आता है, फास्फोरस, पोटेशियम, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, ये आते हैं हमारे प्रथम में। और द्वितीय में आते हैं उसमें आते हैं कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फर। जो ये होते हैं ये पोषक, ये बहुत ही आवश्यक और अधिक मात्रा में होते हैं, जबकि सूक्ष्म पोषण की आवश्यकता पौधे को कम मात्रा में होती है, जिसमें लोहे जिसमें लोहे, जिंक, मैग्नीशियम, बोरॉन और तांबा और मोलिब्डेनम, निकेल और क्लोरीन, ये क्या होते हैं, ये हमारे कम मात्रा में पाए जाते हैं। तो इसको संशय में इतनी इंफॉर्मेशन मिलती है।
और नेक्स्ट क्वेश्चन है उसी उसी टाइप का देखना कि निम्नलिखित में से कौन सा पौधे में के लिए अन्य आवश्यक सूक्ष्म पोषक नहीं है। तो हमने आपको बता दिया था कि बोरोन हमारा है और जस्ता भी है और ताम्र भी है, जबकि सोडियम नहीं है। तो ऑप्शन नंबर हमारा कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। अगर आप इसकी पीडीएफ लेना चाहते हैं तो हमारे Telegram channel target with Umesh को ज्वाइन कर लीजिए, जिसकी लिंक आपको हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। वहाँ से क्लिक करके आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो। वहाँ पर हम डेली बेसिस पर बहुत सारी पीडीएफ अपलोड करते हैं, जैसे करंट अफेयर होगी और ये वीडियो में जो क्वेश्चन है उसकी आप पीडीएफ भी वहीं से प्राप्त कर सकते हो। तो दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से परजीवी पौधे की पहचान करें। जो हमारा परजीवी पौधा है इसमें से वो है हमारी अमरबेल, यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही होगा। अमरबेल जो है वो हमारे परजीवी पौधे के अंतर्गत रखी गई है, तो यानी इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही होगा। तो इससे इससे संबंधित और भी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जानते हैं। जैसा कि आप देख रहे होंगे कि अमरवेल, और जिसे हम कुस्कुटा के नाम से भी जानते हैं, किसको? अमरवेल को हम कुस्कुटा के नाम से भी जानते हैं। तो कि ये ये क्वेश्चन इसके नाम से भी आ सकता है, तो इसलिए हम इसको कुछ वाक्य होते हैं उनको हम हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखते हैं। तो ये क्या है, अमरवेल एक पूर्ण स्तंभी परजीवी आवृत बीजी पौधा है जिसका तना होता है पतला, दुर्बल तथा पीले रंग का होता है। इसका तना पोषक के चारों ओर लिपट कर परजीवी मूल द्वारा भोजन, खनिज लवण और जल प्राप्त करता है। तो यहाँ पे जो होगा जल, यहाँ एच टू ओ होगा, यहाँ पर टाइपिंग में मिसप्रिंट हो जाती है, तो यहाँ जल एच टू ओ प्राप्त करता है। तो इस क्वेश्चन से हमें इतनी इन्फॉर्मेशन मिलती है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे इस चैनल टारगेट विद उमेश को आप सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ अपने दोस्तों को भी शेयर करिए कीजिएगा। अगर आप इसकी पीडीएफ लेना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से आप जुड़ जाइए, जिसकी लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।